हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपको। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपके मॉडल क्वेश्चन पेपर 2021-22 इंग्लिश के क्लास ट्वेल्थ के लिए लेकर आए हैं। बच्चों, आपके लिए अंग्रेजी का पेपर, अब अगला होने वाला पेपर अंग्रेजी का ही पेपर है। आप लोग ध्यान से पढ़िए, मेहनत करिए, लगन से करिए। अंग्रेजी का पेपर थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। इसमें हम आज की इस वीडियो के माध्यम से सेक्शन चार ए, बी, सी और डी की बात करेंगे। इसमें से सबसे पहले दोस्तों ने बहुत बार आ, कमेंट किया वीडियो में कि सर सेक्शन सी के वाले जो ग्रामर का पोर्शन है, ग्रामर के पोर्शन के लिए आप वीडियो बनाइए, ग्रामर के पोर्शन बहुत जरूरी है। तो इसी के लिए अब हम इस वीडियो में आपको section A B C D में से आ, तीन सेक्शन को केवल समझाया जाएगा और सेक्शन सी को आपकी जो ग्रामर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसमें आपको वही वीडियो बनाए जाएंगे सेक्शन सी के लिए। दोस्तों चलिए सेक्शन सी के जो ग्रामर का पोर्शन है देखिए उसमें क्या क्या दिया है। ये आपका उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने जो आपका जो मॉडल पेपर है वो आपके यूपीएमएसपी पर डाउनलोड लोड किए हैं, वहां से डाउनलोड करके आपके उसमें जो प्रश्न दिए गए वही प्रश्न आपको बताए जा रहे हैं। दोस्तों यहाँ सेक्शन सी जो ग्रामर है यही स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो सेक्शन सी है, सेक्शन सी में पहला क्वेश्चन कह रहे हैं कि choose the correct option to answer the following questions. करें कि जो नीचे दिए गए विकल्प हैं उसमें से देखिए जो वो विकल्प दिए गए जो सेंटेंस है उसके लिए कौन सा उचित विकल्प है। पहला विकल्प, पहला आपका क्वेश्चन है the absence of government in a country is called, मतलब द एब्सेंस अनुपस्थिति ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की अनुपस्थिति इन अ कंट्री, किसी कंट्री में इज कॉल्ड कहा जाता है। किसी देश में कोई आ, सरकार नहीं चल रही है, उस सरकार अनुपस्थित है, उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम बोलते हैं दोस्तों एनार्की। एनार्की बोलते हैं, इसका हिंदी होता है आपका अराजकता, अराजकता इसकी हिंदी होती है। ये आपका इसका एनार्की होता है वन वर्ड एसोसिएशन। इसमें देखिए, अच्छा ये तो मान लीजिए कि एनार्की सही हो गया। अब ये मोनार्की, पैट्रॉकी और मैट्रोकी ये हैं क्या? ये आपका जो मोनार्की है, मोनार्की मतलब जे साम्राज्य जहां पर सत्ता चलाई जा रही है, ठीक उसका द प्रेजेंस अगर यहां पर हो जाता the presence of government in a country is called, तो उसका मोनार्की हो जाता, क्योंकि प्रेजेंस था, ये एब्सेंस है ना, एब्सेंस के लिए मोनार्की और प्रेजेंस के लिए आपका मोनार्की हो जाता। जो तीसरा है, तीसरा आपका जो विकल्प है जो पैट्रिकी है, ये पितृसत्ता का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जहां पर पिताजी के शासन चलते हैं, वो जैसे राजा के बेटा राजा बनेगा वैसा शासन चल रहा है, तो वहां पर आपका पैट्रिकी होगा। मैट्रकी मतलब का जहां मातृशक्ति किसी गृहिणी स्वामी माने गृहिणी का सत्ता चल रहा है, उसको बोलते हैं मैट्रकी बोलते हैं। चलिए आपको चारों विकल्प के बारे में विस्तृत आप लोगों ने जान गया। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कह रहे हैं कि बी नंबर में the phrase inching towards means, the phrase inching towards means का मतलब, इंचिंग टुवर्ड्स का मतलब होता है, ये फ्रेज है आपका, इसका मतलब होता है to move slowly in a direction. To move slowly in a direction माने कहा किसी भी दिशा में आपको बिल्कुल स्लो धीरे धीरे बढ़ना, ये आपका इंचिंग टुवर्ड्स होता है। बाकी के जो विकल्प है इसके मतलब क्या होते हैं, to have an itchy itchy feeling, itchy feeling मतलब क्या, इची फीलिंग मतलब का जैसे बॉडी होता है ना इची, बॉडी इच करता है ना, तो वैसे इच फीलिंग करना ही क्या है आपका इचिंग फीलिंग है। दूसरा नंबर जो विकल्प है टू मेजर समथिंग, कुछ मापना, ये भी सही नहीं है इचिंग टुवर्ड्स के लिए। To move upwards, to move upwards माने का किसी माने ऊपर की तरफ बढ़ना, ऊपर बढ़ना, ये टू मूव अपवर्ड्स है। लेकिन इसका उचित विकल्प क्या है, to move slowly in a direction, itching towards means to move slowly in a direction. चलिए अगले ए और बी हो गया, अब सी की तरफ चलते हैं हम। दोस्तों अंत तक वीडियो में बने रहिएगा, आपका आज 25 नंबर का क्लियर होने वाला है। 25 नंबर जो ग्रामर सेक्शन से आता है वो आज क्लियर हो जाएगा आपका। आगे कह रहे हैं जो सी नंबर कह रहा है the synonym of meagre is, meagre का सिनोनिम क्या होता है, मीगर का सिनोनिम आपका स्कैंटी होता है। चलिए सबसे पहले समझते हैं विस्तृत सबको। मीगर मतलब होता है प्रचुर, अधिक मात्रा में, <clears throat> नहीं बच्चों नहीं, अल्प होता है। मीगर मतलब होता है अल्प, अल्प माने थोड़ा सा। इसका जो आपका सिनोनिम होगा इसका एंटी हो जाएगा, जो अल्प हो जाएगा। इसका एंटी मतलब क्या होता है, अल्प होता है। इसमें जो आपका स्केयर्स है, स्केयर्स मतलब होता है दुर्लभ, दुर्लभ, मुश्किल से दुर्लभ, ये आपका स्केयर है। अगर ये प्लेंटीफुल, प्लेंटीफुल मतलब का, प्लेंटीफुल मतलब प्रचुर मात्रा में, प्लेंटीफुल मतलब प्रचुर या भरपूर बोल सकते हैं इसको, भरपूर। अगर इसका द सिनोनिम पूछता ना, सिनोनिम तो पूछा है मीगर, मीगर का मीगर मतलब अल्प, इसका जो सिनोनिम है स्कैंटी है। मीगर मतलब अल्प, स्कैंटी मतलब ही अल्प। लेकिन अगर इसका एंटोनिम पूछ देता, एंटोनिम ऑफ जो मीगर का एंटोनिम होता, एंटोनिम माने उल्टा, तो ये आपका मीगर माने अल्प, एंटोनिम इसका होता है प्लेंटीफुल, क्योंकि प्लेंटीफुल माने प्रचुर मात्रा में, अधिक मात्रा में, और मीगर मतलब कम मात्रा में, अल्प मात्रा में। अब जो देखिए, हाँ ये तो हो गया, ठीक है, तीनों विकल्प के बारे में तो हो गया। चलिए अगले तक चलते हैं। जो डी नंबर है, डी नंबर कह रहा है कि one should do his duty, one should do his duty, which words in the sentence is an error. मतलब विच वर्ड्स माने कौन सा शब्द इन द सेंटेंस, सेंटेंस में इज एन एरर, गलती है, इस सेंटेंस में कौन सा वर्ड गलत है। तो देखिए यहाँ से one should do his duty में ये आपका जो हिज है ये गलती है। क्यों गलती है? ये जो आपका जो पोसेसिव प्रोनाउन है वन शुड do, one है ना, वन, वन के अनुसार आपका वंस लगेगा, वन के अनुसार क्या लगेगा, वंस लगेगा, वंस सही होगा, हिज नहीं होगा। तो इसमें से आपका जो क्या हिज गलती हो जाएगा। आगे देखिए ई नंबर आपका दा है, E number the antonym of barren, barren का एंटोनिम पूछ रहा है। बारेन का मतलब क्या होता है पहले समझिए। बारेन मतलब होता है बंजर, बारेन मतलब बंजर, बंजर माने का बंजर उसको बोलते हैं जहां पर कुछ उपजाई नहीं, उपजाऊ नहीं किया जा सकता, कोई फसल नहीं उपजाऊ हो सकता है, बंजर भूमि कहलाती है। ये आपका बंजर हो गया ना। अब बंजर का एंटोनिम पूछ रहा है, एंटोनिम माने का है बंजर माने बंजर, आ, इसका एंटोनिम हो जाएगा जहां पर उपजाऊ होता होगा, ज्यादा उपजाऊ भूमि है, वो आपका फर्टिल हो जाएगा। फर्टिल मतलब होता है उपजाऊ, फर्टिल मतलब होता है उपजाऊ, इसका एंटोनिम हो जाएगा फर्टिल। लेकिन अब देखिए इनफर्टिल, फ्रागिल माने कमजोर, फ्यूटिल मतलब आपका होता है, फ्यूटिल मतलब बेकार, फ्यूटिल मतलब का बेकार। आपका सबसे इसका सटीक एंटोनिम इसका फर्टिल ही हो जाएगा। बारेन माने बंजर, तो फर्टिल माने उपजाऊ। अगले क्वेश्चन की तरफ चल, जो पांच नंबर क्वेश्चन है आपका, पांच नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the change one one of the following in the indirect speech. दिए गए का इनडायरेक्ट स्पीच में आपको चेंज करना है। इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है तो देखिए इनडायरेक्ट स्पीच तो आप बहुत पीछे से पढ़ते चले आ रहे हैं, कक्षा नौ दस ग्यारह बारह पीछे से पढ़ते आ रहे हैं। इनडायरेक्ट स्पीच, इनडायरेक्ट स्पीच आपको आना चाहिए। इसमें जो पहला है आपका I said don't waste your time. I said, देखिए दो दिया है, प्रत्येक का दो दो क्वेश्चन दिया है, दोनों में से किसी एक को करना है, जो आपको उचित अच्छा लगे, जिसमें आपकी पकड़ ज्यादा हो, उसी एक को करना है। देखिए चेंज एनी वन करना है ना, तो पहला है आपका I said don't waste your time. I said मैंने कहा अपना समय बर्बाद मत करो, ये आपका सुझाव इंपरेटिव सेंटेंस है, आदेशवाचक आपका सेंटेंस है। इसको कैसे हम इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करेंगे, तो ये देखिए यहां से जो I said है, आपको कोई सुझाव दे रहा है ना, आपको कोई सुझाव दे रहा है, एडवाइस दे रहा है, सलाह दे रहा है कि भाई अपना समय बर्बाद मत करो, तो I said को आई एडवाइस्ड में चेंज कर दो। आई एडवाइस्ड, आई एडवाइस्ड। यहां से देखिए ये इंपरेटिव सेंटेंस है ना, इंपरेटिव सेंटेंस में जब निगेटिव हो जाता है तो डोंट को not to में हम कंजक्शन के रूप में यूज करते हैं, not to. I advise not to waste है ना, तो वेस्ट, वेस्ट। अब देखिए यहां से your time, यहां से देखिए यहां पर दो तरीके से बना सकते हैं हम, your time को your time भी रख सकते हैं, लेकिन अगर यहां पर हम कोई थर्ड पर्सन का कोई प्रोनाउन अगर हिम मान लेते हैं, I said to him, मैंने उनसे कहा, तो अगर यहां पर हिम मान लेते हैं ना, तो यहां से आपको लगेगा कि सब्जेक्ट ही है, तो इसके अनुसार आपका हिज हो जाएगा यहां से, his time, his time मतलब I advise not to waste his time, मैंने उसे सलाह दिया कि वह अपना बर्बाद समय न करे। चलिए अगला जो दूसरा है इसको भी बना देते हैं। कह रहे कि my teacher said to him you can send your application online too. My teacher said to me, मेरे टीचर ने मुझसे कहा कि तुम अपना एप्लीकेशन ऑनलाइन भी भेज सकते हैं। तो यहां पर देखिए इसका बनाएंगे तो ये आपका असर्टिव सेंटेंस है। असर्टिव सेंटेंस क्यों होता है, क्योंकि सब्जेक्ट से शुरू है, फुल स्टॉप पर खत्म है। असर्टिव सेंटेंस का हम नरेशन कैसे बनाते हैं, इसमें जो my teacher है टोल्ड टू को हम कैसे सेड टू को टोल्ड में बदल देते हैं। तो यहां से my teacher, my teacher said to को टोल्ड में, माई टीचर टोल्ड हिम है तो him, my teacher told him, यहां से कंजक्शन का यूज करेंगे दैट का, that you है ना, यू आपका सेकंड पर्सन है, आपका ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, तो यू आपका हिम के अनुसार चेंज हो जाएगा, तो हिम का सब्जेक्टिव केस ही होता है, तो ही यहां से कैन का कुड हो जाएगा, ही could send है ना, तो सेंड, he could send. अब देखो ही है ना, तो यहां से हिज हो जाएगा, his application His application online to, online to, वह यहाँ से हो जाएगा ना ऑनलाइन टू। यहाँ पर कहाँ चेंज किया, कंजक्शन के रूप में डैट का यूज किया गया, यहाँ से ऐसा थी रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज किया गया, कैन को कुड में चेंज किया गया, बाकी सब वही है। अगला आपका कहना है कि combine any one of the following as directed, किसी एक को आपको कंबाइन करना है, दोनों में से किसी एक को कंबाइन करना है, जैसे एक क्वेश्चन में दिया गया है। इसको करना है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में, इसको करना है कंपाउंड सेंटेंस में। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में कैसे करेंगे, I can give you a dress, I can give you a dress, my mother gifted it to me. I can give you a dress, मैं तुमको एक ड्रेस दे सकता हूँ, माय मदर गिफ्टेड इट, मेरी माँ ने मुझे दिया था इसे गिफ्ट में, मैं आपको ये ड्रेस दे सकता हूँ। कैसे इसको कॉम्प्लेक्स में चेंज करना है, कॉम्प्लेक्स में आपका कंजक्शन एक होता है that, T H A T, that, that से जोड़ करके इसको बना सकते हैं। यहां पर केवल दैट लगा देंगे, I can give you a dress that my mother gifted it to me, केवल यहां से दैट लगा दे तो यह सेंटेंस पूरा का पूरा सेंटेंस आपका कॉम्प्लेक्स में हो जाएगा। यहां से देखिए अगला जो आपका दिया है do it और लीव it, compound sentence है ना, कंपाउंड सेंटेंस में एक होता है कंपाउंड के लिए कंजक्शन आपका और का यूज कर लेना है। यहां से do it, do it or leave it, do it or leave it, do it or leave it हो जाएगा, आर से जोड़ देंगे, ये सेंटेंस आपका कंपाउंड, ए, कंपाउंड सेंटेंस हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, सी नंबर कह रहा है कि change any one of the following as directed, किसी एक को चेंज करना है, इसको पॉसिव वॉइस में चेंज करना है, इसको कंपैरेटिव डिग्री में चेंज करना है, दोनों में से किसी एक को चेंज करना है आपको परीक्षा में। हम आपको दोनों चेंज करने के लिए समझा रहे हैं। पहला है कि आई कैन डू इट, मैं इसे कर सकता हूं, ये इसको पॉसिव वॉइस में करना है ना, आपका ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाएगा, तो इट, यहां से कैन क्या हो जाएगा, इट कैन बी, कैन को कैन बी में चेंज कर देते हैं, इट कैन बी, और डू है तो डन, डू है तो done, it can be done, subject object बनेगा ना, उससे पहले बाई का यूज करेंगे, आई का क्या हो जाएगा ऑब्जेक्ट, मी हो जाएगा, I can, it can be done by me, ये हो जाएगा। दूसरा कह रहे हैं कि this is the most effective remedy for this disease, comparative degree में चेंज करना है। द मोस्ट कह रहा है कि आपका सुपरलेटिव डिग्री में है, सुपरलेटिव डिग्री में है, सुपरलेटिव डिग्री को आपको चेंज करना है कंपैरेटिव डिग्री में, जिसमें तुलना की जाती है। कंपैरेटिव डिग्री में क्या किया जाता है, तुलना किया जाता है। तो कंपैरेटिव डिग्री में कैसे बनाएंगे, ये द मोस्ट, द मोस्ट है ना, इसको हम मोर कर देंगे, क्या कर देंगे, मोर, दिस इज मोर इफेक्टिव। अब देखिए यहां से जब हम तुलना कर रहे हैं तो यहां पर किससे तुलना करेंगे जी, कोई तुलना करने के लिए इसमें है तो नहीं है, तो उसको हम देन एनी अदर कर देंगे, देन एनी अदर कर देंगे, than any other, than any other. अब देखिए ध्यान से, this is more effective than any other remedy for this disease, ये आपका हो जाएगा, मोर लग गया, Then लग गया। मोर और दैन तो ही आपका कंपैरेटिव डिग्री का पहचान है। जिस सेंटेंस में मोर और दैन लग जाए वो सेंटेंस कंपैरेटिव डिग्री में होता है, तुलना की जाती है वहां पर। ये आपका दूसरा भी हो गया। अगला जो डी नंबर इसका है, डी नंबर कह रहे हैं कि correct any one of the following sentences. Correct any one, दोनों में से किसी एक को करेक्ट करना है। जो फॉलोइंग सेंटेंसेस दिए गए सेंटेंस है उसका दो में से किसी एक को ही क्या करना है, करेक्ट करना है। ये कुछ ना कहीं ना कहीं दोनों में से, दोनों क्वेश्चनों में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती है, आपको सही करना है जो कौन इसमें गलती है। You are senior than me, you are senior than me, देखिए ये दैन जो प्रीपोजिशन दैन का यूज किया गया है यह गलत है। सीनियर जूनियर जब भी सेंटेंस में दिखे और उसमें प्रीपोजिशन लगाना होगा तो आप सीनियर और जूनियर के साथ टू लगाएंगे, दैन नहीं लगाएंगे। You are senior to me, you are senior to me, तो यहां से दैन नहीं टू लगेगा, आपको करेक्ट करना था। तो जब करेक्ट करके लिखेंगे कि you are senior to me. दूसरा है कैटल्स और ग्रेजिंग। देखिए ये जो वर्ड यूज किया गया है कैटल्स, ये कैटल्स होता नहीं है, कैटल्स वर्ड नहीं है, ये आपका जो ओरिजिनल वर्ड है ये कैटल होता है, एस नहीं होता है, कैटल होता है। अब कैटल लगा दें, cattle are grazing, cattle is grazing, cattle are grazing दोनों होता है, लेकिन यहां पर आपका गलती क्या था, कैटल्स गलती था, कैटल्स नहीं होता है, इसमें एस नहीं रहेगा, केवल कैटल होगा। चलिए अगला की तरफ चलते हैं। जो ई नंबर है, ई नंबर कह रहे हैं कि use any one of the following pairs of words in your own sentences to make the difference in their meaning clear. ये आपको आएगा पेपर में, आपको आएगा दो वर्ड आपका एक ही जैसा रहेगा, दो वर्ड एक ही जैसा रहेगा, दोनों का मीनिंग अलग-अलग होगा और दोनों का मीनिंग अलग-अलग होगा और उसी वर्ड को आपको अपने भाषा में, अपने सेंटेंस में इसको अनुवाद करने, करना होगा। आप अनुवाद करेंगे इसको अपनी भाषा में। देखिए सबसे पहले तो जो वर्ड दिया है उसका मतलब समझे कि भाई मतलब इसका होता क्या है। तो मतलब देखिए ये जो रिफ्यूज है ना, रिफ्यूज मतलब होता है इनकार करना, रिफ्यूज मतलब होता है इनकार करना, इनकार करना। और जो ये रिफ्यूज दिया है, ये जो आपका रिफ्यूज दिया है, ये रिफ्यूज मतलब होता है, अ, शरणागत, शरणागत, शरण में आना, शरणागत है आपका, ये आपका दूसरा है। दोनों को अपने अपने भाषा में यूज करना है इसको। तो पहला देखिए जब रिफ्यूज है ना, रिफ्यूज माने इनकार करना, इनकार करना माने कहा, अब इसको बना दे अपने सेंटेंस में, जे my mother, my mother refused, my mother refuse, मेरी मां ने इनकार कर दिया, टू गिव देने से, और one hundred rupees, और one hundred rupees, one hundred rupees. My mother refuse to give me a one hundred rupees, मेरी माँ ने मुझे सौ रुपये देने से इनकार कर दिया। रिफ्यूज हो गया ना, इसमें वर्ड आ गया आपका जो, अ, इसमें प्रयोग भी हो गया। दूसरा है रिफ्यूज जो शरणागत वाला है। शरणागत वाले के लिए जैसे कोई उदाहरण लिया जाए, अच्छा से उदाहरण, कोई बढ़िया उदाहरण लिया जाए, ए, हाँ देखिए विभीषण को श्री राम ने शरण दिया था, विभीषण को श्री राम ने शरण दिया था, उसमें उसके लिए सेंटेंस को हम अनुवाद कर दे, इसको पॉसिव वॉइस में बना देंगे ना तो और अच्छा रहेगा। जैसे कैसे, विभीषण, विभीषण was Vibhishan was refused refused by Shri Ram. Vibhishan was refused by Shri Ram. Vibhishan was refused by Shri Ram मतलब विभीषण को श्री राम के द्वारा शरण दिया गया था। आपका रिफ्यूज्ड ये वर्ड भी इसमें आ गया, आपका सेंटेंस भी क्लियर हो गया। चलिए अगला देखिए, इसमें दो दिया है, एक सेल दिया है, एक अ, सेल, दोनों सेल है, लेकिन दोनों का अलग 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 अर्थ होगा। दोनों में से किसी एक को करना था। एक सेल माने आपका होता है का बेचना, एक सेल मतलब होता है का कोठरी, बिल्कुल अल्प, अल्प छोटा सा कोठरी के लिए। सेल माने बेचना, बेचने के लिए आपको सेंटेंस वाक्य में प्रयोग कर देना, सेल के लिए प्रयोग कर देना, कोठरी के लिए अपने भाषा में यूज कर देना। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें क्या है, अगला क्वेश्चन आपका, चलिए आज के लिए इतना ही। अगले क्वेश्चन में आपको ट्रांसलेट करना होगा, ट्रांसलेट करना होगा हिंदी से इंग्लिश में। ट्रांसलेट करने के लिए वीडियो बड़ी लंबी हो जाएगी। अगली वीडियो में, कल की वीडियो में हम इसको जितने भी दिया गया है इसको देखिए ट्रांसलेट करने के लिए पांच नंबर का बहुत महत्वपूर्ण है। उन दिनों स्वामी विवेकानंद अमेरिका में एक महिला के यहाँ ठहरे थे। In those days Swami Vivekananda was staying at the home of a lady. चलिए इसको हम अगले वीडियो में बनाएंगे, वीडियो लंबी हो जाएगी, इसके लिए uh, बस आज के लिए इतना ही। कल के वीडियो में हम आपको बनाएंगे ये अंग्रेजी के बाकी section A B C D आपके लगातार वीडियो जाते रहेंगे। बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।